हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम देखेंगे One-To-Many relationship. तो One-To-Many relationship में क्या होता है मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि इसके अंदर हमें, हमें दो इस तरह के देखिए, अ, रिलेशनशिप यूज करने पड़ते हैं, हैज मैनी बिलोंग्स टू। पहले में हम वन टू वन में कर रहे थे हैज वन बिलोंग्स टू, पर इसमें करना पड़ेगा हैज मैनी बिलोंग्स टू। बस यही एक चेंज है और ये काम कर जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा सब वन टू वन की तरह ही है। तो मैं जाता हूं सबसे पहले one to one, one to many का एक राउट बना लेता हूं। यहाँ पे गया, इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे किया मैनी One-To-Many और यहाँ पे किया मैनी, क्योंकि मैं one one, one by one दिखाना चाहता हूँ करके, ठीक है। कॉपी पेस्ट ही करूंगा क्योंकि ज़्यादा कुछ इसके अंदर है नहीं। और यहाँ पे गया वेयर फंक्शन लिया एसिंक, तो यहाँ पे देखिए फैट एरो फंक्शन बना दूंगा मैं। ये हो गया। अब इसको यहाँ से एक्सपोर्ट करा देंगे, ये हो गया, ठीक। इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे रख लिया। अब देखिए One-To-Many के लिए किसी एक टेबल में मान लीजिए एक में एक रि-, एक रिकॉर्ड होगा तो उसके मैनी रिकॉर्ड्स होंगे, जैसे कि यूजर एक है तो एड्रेस मल्टीपल होने चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ से इसे कॉपी करता हूँ कि सबसे पहले हम इसको इंसर्ट मल्टीपल इंसर्ट करा लेंगे, ठीक है। ये मल्टीपल इंसर्ट, इसको मैंने इस तरह से कमेंट कर दिया। तो यहाँ जो आईडी आ रही है, अभी मैं इस आईडी को बाय डिफॉल्ट 2 कर दूंगा। 2 क्यों कर दूंगा, अभी मैं डेटाबेस में ले जाता हूं और यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट टेबल है, देख रहे हो यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट टेबल है इसके अंदर 2 यूजर आईडी 2 है, तो 2 मैं चाहता हूँ 2 के रिकॉर्ड मल्टीपल आ जाए यहाँ पे। चलिए चलते हैं और यहाँ पे एड्रेस में परमानेंट एड्रेस दिल्ली कर दिया और यहाँ पे कर दिया करंट एड्रेस नोएडा, इस तरह से। और मैं चलता हूँ एग्जीक्यूट करूंगा इसको। तो यहाँ पे देखिए मैंने दूसरे ब्राउजर में कि ये सही से दिखे तो इस तरह से मैंने ओपन भी कर लिया है One-To-Many, थोड़ा फॉर्मेटेड वे में आए। यहाँ पे एंटर किया मैंने, यहाँ पे देखिए फॉर कितना डिफरेंस है दोनों में। यहाँ पे कुछ फॉर्मेटेड नहीं है, सीधा सीधा जैसन दिख रहा है, यहाँ पे फॉर्मेटेड वे में दिख रहा है। कुछ एरर आ गई है, एरर इसलिए आ गई है क्योंकि One-To-Many हमने यहाँ पे तो कर दिया है। अब One-To-Many के लिए हमें यहाँ पे भी चेंज करना पड़ेगा, सिर्फ एक चेंज करना है, हैज वन को हैज मैनी हमें चेंज करना है, ठीक है। लेकिन अभी तो हमने ये यूज ही नहीं किया है, अभी एरर क्यों आ रही है, सर्वर रिस्टार्ट नहीं हुआ है फिर तो ये है।
सर्वर रिस्टार्ट नहीं, अब हुआ है सर्वर रिस्टार्ट। अब चल के देखते हैं। अब मैं करता हूँ इसको रिफ्रेश। सर्वर रिस्टार्ट नहीं हुआ था, और जब One-To-Many करेंगे तो हम यहाँ पे जाके चेंज कर देंगे। तो एरर आ गई। एरर किस लिए आ गई? क्योंकि यहाँ पे डेटा जो है, ये करें कि डेटा नहीं है, तो फिर भी लेकिन एंट्री तो पहले ही होगी होगी डेटाबेस में। देखते हैं, देखिए यहाँ पे एंट्री आ गई, दो रिकॉर्ड हो गए हमारे पास। अब इसको अगर वन कर देता हूँ, एक रिकॉर्ड और ले लेते हैं, और इसको कर देता हूँ गुरु ग्राम, और इसको कर देता हूँ मेरठ। मेरठ और गुरुग्राम कर दिया। अब चल के फिर मैं रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये देखिए डेटा वन, डेटाबेस में देखते हैं इस बार। ये देखिए वन के भी दो रिकॉर्ड आ गए, टू के भी दो रिकॉर्ड आ गए। अब चलते हैं हम हैज मैनी, हैज मैनी में आ, हमें इंडेक्स में जाके कनेक्शन फाइल में यहाँ पे हैज मैनी करना होगा इसको। अब चल के देखते हैं। अब हम कॉपी पेस्ट ही करेंगे ज़्यादातर। सबसे पहले हम जाते हैं, हमारा ये था, यहाँ से इसको कॉपी किया, सब कुछ वैसे ही रहने वाला है। ये हो गया। अब ऊपर जो मेरे ये इंसर्शन है इसको मैंने कमेंट कर दिया, और यहाँ पे इसको अनकमेंट कर दूंगा। अनकमेंट हो गया। अब चलते हैं, देखेंगे यहाँ पे रिकॉर्ड अभी एंटर ही हो रहा है क्या, सेव नहीं हुई है फाइल के। ओके, क्यों डेटा तो आ रहा है लेकिन मुझे यहाँ पे देना भी तो पड़ेगा। ये वन हो गया था, इसकी जगह पे इसको रिप्लेस करना पड़ेगा, इसलिए शो नहीं हो रहा है। अब चलते हैं, रिफ्रेश किया मैंने तो देखिए यहाँ पे जो मेरी आईडी टू मैंने पास की थी, आईडी टू, आईडी टू के लिए मेरे पास कितने आ रहे हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल में दो दो रिकॉर्ड आ रहे हैं, आ रहे हैं। तो ये है, यहाँ पे देखिए एक यूजर के दो कॉन्टैक्ट हो गए हैं यहाँ पे, तो ये होता है One-To-Many. अब इस वेयर कंडीशन को हटा दें, अब चेक करें तो देखिए कॉन्टैक्ट वन है उसके दो रिकॉर्ड हैं, कॉन्टैक्ट टू है यहाँ पे उसके दो रिकॉर्ड हैं। तो इस तरह से हमें One-To-Many इस तरह से रिलेशन में देगा। अब ये आता है कि अगर हम इस तरह से यूज करें जो हमने यहाँ पे किया था मैनी टू वन, यहाँ पे देख लेते हैं, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, कमेंट कर दिया। अब हम चले गए यहाँ पे, यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे क्या लिया है हमने, कॉन्टैक्ट टेबल से लिया, वहाँ पे लिया था यूजर टेबल से, यहाँ पे लिया था यूजर टेबल से। यूजर एक है लेकिन यहाँ पे कॉन्टैक्ट मल्टीपल है, ठीक है। अब इसको देखते हैं, अब मैं यहाँ से जाता हूँ, रिफ्रेश किया मैंने, तो देखिए One-To-Many में क्या हुआ, One-To-Many में क्या हुआ, जो भी हमारा A B C X Y Z, अब मैं जाता हूँ यहाँ पे, इसको, इसको I D to, तो ये I D to वाला रिकॉर्ड ले रहा है, ठीक है। अब ये वन टू वन बिहेव कर रहा है यहाँ पे, अगर मैं इसको हटाऊं तो अब आप देख रहे हैं, अब ये अगर हम इसे रिवर्स ऑर्डर में करें तो ये One-To-Many नहीं हुआ, ये वन टू वन की तरह से बिहेव कर रहा है, वन टू वन की तरह से। क्यों, क्यों कर रहा है ऐसा, अब मैं आपको इसमें लेके जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे देखिए इस पहले रिकॉर्ड की, पहला रिकॉर्ड आएगा कॉन्टैक्ट का, फिर उसके यूजर्स चेक करेगा। अगर यूजर्स मल्टीपल होते तो One-To-Many हो जाता, लेकिन यूजर्स मल्टीपल नहीं है, यूजर्स वन है, तो वन टू वन कर रहा है मैनी। तो अब इसमें एक प्रॉब्लम और आती है कि जब हम one to one has many से भी कर सकते हैं तो हैज वन क्यों यूज कर रहे हैं। देखिए ये जो है रिकमेंडेड है कि हमें अगर पता है कि one to one, one to one relationship है तो हम हैज वन, हैज वन ही यूज करें। लेकिन अगर हमें पता नहीं है, मान लीजिए कभी नहीं, तो हम हैज मैनी ही यूज करके चलें कि मल्टीपल रिकॉर्ड भी आ सकते हैं, अगर ऐसी पॉसिबिलिटी है तो वन टू वन भी हैंडल कर लेगा और one to one to many भी हैंडल कर लेगा ये, ठीक है। तो ये इसका बेनिफिट है कि ये has many one to many भी हैंडल कर सकता है, वन टू वन भी हैंडल कर सकता है। अगर हमें अगर हमें एग्जैक्ट पता है कि वन ही रिकॉर्ड होगा, एक यूजर का एक ही कॉन्टैक्ट होगा, तो हैज वन ही यूज करना है। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए हैज वन ही यूज करना है। इसको कॉपी कर लेता हूँ इसको, और यहाँ पे इस तरह से जाके हैज वन, ठीक है, ये कमेंट कर दिया। तो जब वन टू वन होगा तो यही करना, मुझे एग्जैक्ट पता है कि एक से ज्यादा नहीं होगा तो फिर हैज मैनी नहीं करना। अगर एक से ज्यादा कॉन्टैक्ट है तो हैज मैनी करना, लेकिन ये हैंडल हैज वन भी कर लेगा। रिकमेंडेड है, अगर पता है तो ये करें, वरना तो हैज मैनी करें, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। हैज मैनी का भी कॉन्सेप्ट ज्यादा नहीं था, सिर्फ देखिए यहाँ पे चेंज करना पड़ा है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे many to many. Thank you for joining, please subscribe my channel.